अब हम चाहां के important questions करने जा रहे हैं ये अंदर से बोड आपको दो माक्स के सवाल पूछती है दो माक्स के सवाल के अंदर जादा तर आप सब चार point ही लिखते हैं इस chapter के अंदर आपको चार से ज़्यादा पॉइंट लिखना पड़ेगा तभी जाके आपका अंसर सही होगा तो यह बार ध्यान रखना अब एक सवाल है यहाँ पर इंडिया थार्मिक चीजों को बहुत ही ज़्यादा माना जाता है यह सवाल है इसी से रिलेटेट एक और सवाल है आपको इंडिया के अंदर पिल्ग्रिमेज प्लेसिस के बारे में डिस्क्राइब करना है दोनों क्वेशन का सेम अंसर होगा हमारे देश के अंदर लोग धार्मिक है और अपने पिल्ग्रिमेज प्लेस पर विजिट करने जाते हैं अगर उनके वहाँ पर जाते हैं तो आपका जोतर लिंक यात्रा भी पूरी हो जाएगी यह 12 चोतर लिंक है यह इंडिया के 12 अलग अलग जगे पर है तो वही बात यहां पर लिखी हुई है गिन्णार के अंदर कुछ 35-36 क्यलो मीटर की एक परीकरमा होती है जिसके अंदर भक्त होते हैं सादू संत मिलकर यह परीकरमा को करते हैं इसको करने में करीब करीब 4-5 दिन चले जाते हैं हमारे देश के भक्तों के और सादु संतों के अब ये सत्रंजय या सत्रुणजय इस नाम से आप इनको बोल सकते हो ये जेन लोगों की एक pilgrimage place है ये सारी गुजरात के अंदर pilgrimage places वाली जगह हैं आप यहाँ पर जाके मुख्च की प्राप्ति कर सकते हो ये अलार 51 सकती पीथ इन इंडिया ऐसा बोला जाता है कि लॉड विश्नु ने सती माता के 51 पीसिस कर दिये थे अपने सुदर्सन चक्र से और वही 51 पीसिस हमारे धरती के उपर गिरे थे उनी सारी जगह को 51 सकती पीथ के अंदर include किया जाता है और ये सारी जगह भी हमारे देश के pilgrimage place के अंदर आती हैं अब लास्ट लाइन में लिखा हुआ है अब यहाँ पे देखो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे छे point लिखा है मैंने बट ये जो उपर वाली point है इसको आपको लिखना पड़ेगा क्योंकि अंसर को बढ़ा करना है और नीचे तो same जो question था उसी को लिखा है यानि इसके अंदर भी आपने 4 ही point याद किया लिखा छे है बट चार point याद किया और आपका अंसर पुरा logical वाला हो गया अब यहाँ पे एक सवाल है कि अमदाबाद is non as historical city वाए अमदाबाद को historical city बोला जाता है ऐसा क्यों है तो एक line जो है वो similar मैंने वहाँ से लिख दी अमदाबाद could be non as historical city अमदाबाद को historical city के नाम से जाना जाता है ऐसा क्यों it has many places of culture heritage main answer यहाँ पे यह रहा cultural heritage वाली जगों की वज़े से ही अमदाबाद को historical city कहा जाता है यह आपका main answer है अब वो culture heritage वाली जगों के नाम जान लो भद्राफोट, जामा मजजिद, सेकिंग मिनारेट, सिद्धी सहीद नी जाली और भी कुछ नाम है एमद सानी मजजिद और रानी रूप मती मजजिद यह सारी अमदाबाद की culture heritage वाली जगा है इन सारी जगों की वज़े से ही अमदाबाद को historical city कहा जाता है यह आपका होगया अंसर पूरा जो अगला सवाल है कि discuss the sun temple of konark konark में जो sun temple है उसके बादे में हमको कुछ बाते बतानी है यह है कहाँ पे it is situated in पूरी district in odissa जो konark sun temple है वो odissa के अंदर है odissa के अंदर कहाँ पे पूरी district के अंदर इसको अगर आपको याद रखना है तो ऐसा जानो कि अगर आपको sun temple of konark घुमने जाना है तो आपको odissa की ticket निखालनी पड़ेगी अब odissa जब आप पहुंच जाओगे वहाँ से आपको पूरी district में जाना होगा तब आप sun temple of konark तक पहुंच जाएंगे इस तरीके से बनाया गया है कि सूर्य भगवान अपने रख के उपर बैठे हुए है और साथ गोडे उस रख को खीच रहे है इस तरीके से इस temple का structure है sun temple of konark has 12 massive wheels जो sun temple of konark है उस मंदिर के वहाँ पे 12 massive wheels भी है 12 massive wheels provide beauty to the base of the temple जो temple का base है वहाँ पे 12 अलग-अलग massive wheels बनाये गए है और यह जो massive wheel है वो काफी beautiful है और यह जो मंदिर है उसकी सुन्दरता को और बढ़ा रहे है 12 wheels reflect 12 months यह जो 12 wheels लगाये गए हैं इनके पीछे का logic क्या है यह जो 12 wheels है वो हमारे 12 महिने को दरसा रहे हैं जो 12 महिने होते हैं उनको दरसा रहे हैं each wheel has 8 spokes अभी एक wheel है उसके अंदर जो इस तरीके की line है मतलब ऐसी 8 line है उस wheel के अंदर तो वही बोला जा रहा है कि each wheel has 8 spokes 8 spokes so 8 paragraphs of the day हमारे जो हिंदू कल्चर है जो हमारा संस्कृत वाला कल्चर है उसके हिसाब से दिन के अंदर 8 परहास होते हैं यह जो 8 line है यह जो 8 spokes है वो दिन के 8 परहास को denote कर रहे हैं इतने logic तरीके से sun temple of kunar को बनाया गया है कभी मौका मिले तो वहाँ पर जाके घुन के आना कि कितना मज़ा आ रहा है जो भी structure बनाया गया है उसके पीछे कोई ना कोई logic है अब यहाँ पर आपको answer भी heart नहीं लग रहा होगा क्योंकि जानने में मज़ा आ रहा है अब अगला जो सवाल है वह क्या बुल रहा है कि राइड़ा फ्यू लाइन ऑन खाजु राव टेमपल हमको खाजु राव टेमपल के बारे में कुछ बाते बतानी है इस टेमपल है लोकेटेड इन स्मॉल विलेज नेम खाजु राव यह जो खाजु राव टेमपल है वह किस विलेज में है खाजु राव विलेज में इन छत्तरपूर डिस्टीक औफ मध्य प्रदेश आपको याद रखने के लिए थोड़ा सा उल्टा देखना पड़ेगा जाएंगे खाजु राव वॉस दा एसेंट कैपिटल सिटी और चंडेला राजपूत और बुंदेल खंड के चंडेला राजपूत का ये कैपिटल सिटी होता था एक समय में कौन खाजु राव टेमपल आर इन एक्जिस्टेंस आज के टाइम पे भी वहाँ पे 25 टेमपल है इनके अंदर से मोस्ट आफ टेमपल जो है वो सिव भगवान के हैं तो यहां पर आपके खाजु राव का कॉंसेप्ट अंसर सब कुछ हो गया पूरा उसके अलावा संकर भगवान के साथ साथ वहां पर हमको विस्नु भगवान की और जेन टेमपल भी देखने को मिलते हैं क्टूम मिनार अफमस्ट मिनार बारे में आपको बताना है किस ने बनवाया था इसको कुटूम मिनार ने बनवाया था मैं जान रहूं कि यह data थोड़ा सा hard है बट आपको यह याद करना पड़ेगा कुतुब मिनार is a 72.5 meter tall skyscraper इसकी उचाई कितनी है 72.5 meter उचा है कुतुब मिनार is made out of round red stone and marble आपने देखा होगा कि कुतुब मिनार का जो structure है वो round में है और red marble से बनाया गया है the circumference is 13.75 meter at its base नीचे का जो circumference है वो इतना है और उपर का जो circumference है वो इतना है बहुत easy easy lines में आपको इस answer के अंदर डाल के दे रहा हूं इसके अलबा और कोई भी answer लगाने की process मत करना और यह data याद करना तो आपका answer के अंदर impact बनेगा अब यहाप एक सवाल है कि give information about the fort of Agra ऐसे हमाएं पस डो fort है एक fort of Agra और एक fort of Delhi बट अभी पुछा गया है आगरा के fort के बारे में तो fort of Agra in the Agra city of UP आपको पता है कि अगरा UP के अंदर आता है तो वही यहाँ पे लिखा हुआ है it is made up of red stone hence it is known as red fort इसको red fort क्यों बुला जाता है क्योंकि red stone से बनाया गया है it was built by Akbar in 1565 AD के अंदर अकबर के द्वारा इस fort को बनाया गया था जहांगीर पैलेस was built by Akbar in this fort इस fort के अंदर एक और पैलेस है जिसका नाम है जहांगीर पैलेस तो यहाँ पे आपके आगरा के fort का भी हो गया अंसर पूरा और काफी इसी था अब एक सवाल है यहाँ पे पूछा गया है कि mention in brief about the elephant cave आपको elephant cave के बारे में बताना है this cave are built in the Arabian sea यह जो cave है यह Arabian sea के अंदर आपने को देखने को मिलता है elephant cave are 12 km away from Mumbai in महारास्ट महारास्ट के मुंबई सहर से 12 km दूर हमको Arabian sea के अंदर elephant cave देखने को मिलता है there are seven caves in all जब यहाँ पे हम देखने जाएंगे तो हमको total seven cave देखने को मिलेंगी the Portuguese named it Elephanta यह जो Elephanta नाम है इस cave को किस ने दिया था Portuguese ने दिया था the wonderful tree multi temple in cave number one is the best specimen of sculpture जो सबसे अच्छी जगह है यहाँ पे देखने वाली वो है tree multi और वो कौन से cave के अंदर है cave number one के अंदर है तो यहाँ पे आपका इसका अंसर भी हो गया पूरा right about the art of architecture at Humpy अब हमको Humpy के architecture के बारे में कुछ बाते बतानी है this town is situated on the bank of river टूंगा भज्रा ऑफ हॉस्पैट इन बेलारी डिस्टीक ऑफ करनाटका यह बहुत हाट डेटा है बट याद कर लो मेरे साथ करनाटका के बेलारी डिस्टीक के टूंगा भज्रा नदी के किनारे पर यह अपने को देखने को मिलता है काफी हाट डेटा है तो एक समय पर कैपिटल कहलाता था जो विजे नगर के किंग्डम के लोग थे वह आट के लवर थे इसलिए यहाँ पर आर्किटेक्चर देखने को मिलता है क्योंकि विजे नगर किंग्डम के लोग थे वह आट लवर थे तो अच्छी चीज़े यहाँ पर देखने लायक है वह है कि वो लोग हुज थरों के अंदर से काट-काट के वन्डर्फुल पिलर्स बनाते हैं तो सबसे अच्छा आपकी चीज़े यहाँ पर देखने वाली क्या निकल के आई कि बड़े-बड़े पथरों को काट कर वन्ड जय नगर किंग्डम के अंदर तो यह आपका अंसर हो गया इसका पूरा अगर आपको यह उपर वाला टेटा हाड लग रहा है तो टेश्बुक के अंदर जाना जो आपको इजी लगे वह पॉइंट उठा के वहाँ पर डाल देना जो नहीं कि यहीं डालना होगा आगे एक स आपको याद रखना पड़ेगा अकबर ने किनकी मैमरी में यह सहर धुड़ा था सूफी सैंड सेख सलीम चिस्थी अकबर में फतेपूर सिक्री ऐस ओन कैपिटल सिटी जब अकबर राज कर रहे थे तो उन्होंने अपनी सहर का अपने सामराजे का कैपिटल किसको बनाया थ पतेपूर सिक्री को बनाया था विल्डिंग कंस्ट्रक्शन ऑफ सिक्री वस स्टाटेड इन 1569 एंड कंप्लिटेड इन 1572 जो यहां पे बिल्डिंग का कंस्ट्रक्शन है वह चालू हुआ था 1569 में और बंके कंप्लीट हो गया था 1572 में यह डेटा है थोड़ा सा याद यहां पर जो सबसे अच्छी बिल्डिंग या जो सबसे अच्छा आखिटेक्शर है वह कौन-कौन सा है तो यहां पर यह वाला भी अंसर आपका हो गया पूरा अब आपको यहां पर पूछा गया है कि इन्फरमेशन अबाउट अजंता के के उसके बारे में कुछ इंफरमे के अंदर जब आप घुमने जाओगे तो वहां पर आपको टोटल 29 के उस देखने को मिलेगी अजंता के को को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है एक पार्ट है चाहितियास एक पार्ट है वियारास चाहितियास मतलब पूजा करने वाली जगह में बाट दिया है इस के क incanica के आप जाओगे तो ये बहुत बड़ा एक्जाम्पल है बुद्धिष आपर देखने को मिल जाएंगे तो यहां पर आपका अजंता क्यों का भी अंसर हो जाता है पूरा अब यहां पर आपसे एक सवाल पुझेगी इन्फरमेशन अबाउट कैथेड्रल एंड चर्चिस ऑफ गुवा हमको चर्चिस ऑफ गुवा के बारे में बताना है वह वाज अपर पॉच्यूगीस जब हमारे देश में पॉच्यूगीस ने अटेक किया था तो गुवा उनका कैपिटल था इन ओल्ड गुवा के अंदर चर्च अफ बसलिका ऑफ बॉब्जेजस अंड बसलिका ऑफ गॉड जेजस यह दोनों गॉड़ों की चर्चिस हमको गुवा के अंदर देखने को मिलते हैं The remains of St. Francis Xavier are kept in the coffin of Goa St. Francis Xavier की जो अस्तिया है वो आज भी Goa के किसी चर्च में रखी हुई है ये बात आपको याद रखनी है St. Francis Xavier dead body has not decayed even after many years Goa में जो St. Francis Xavier की dead body रखी हुई है वो आज तक खराब नहीं हुई है इस तरीके से preserve करके उनकी body को रखा गया है तो यहाँ पर आपका इसका अंसर भी हो गया पूरा अब यहाँ पर आपको एक सवाल पूचा है कि राइटर नॉट on the Red Fort of Delhi अब आपको डैली के Red Fort के बार में बताना है Red Fort is located in Delhi and was built by the Saar जहां in 1638 AD बेको आप सबको पता है कि Delhi का Red Fort है तो डैली के अंदर होगा पर यहाँ क्या रखना है कि Saar जहां ने बनवाया था यह जो चीज है इसको आप अगर निकाल दोगे तो भी चल जाएगा यही तक यहाँ रखना तो भी आपका अंसर हो जाएगा पूरा इस fort is made of red stone यह easy आपको पता होगा इस fort includes दिवाने आम, दिवाने खास और एक है रंग महल यह जो चीजे है यह Red Fort of Delhi के अंदर बनाई गई कुछ architecture, beautiful architectures है पिकॉक थॉन is the beautiful creation of this fort पिकॉक थॉन यानि पिकॉक थॉन नामा के गद्दी है वो इस fort की सबसे beautiful creation हो मसे एक है याद रखना क्या है? पिकॉक थॉन, पिकॉक वाली गद्दी यह Red Fort of Agra की सबसे beautiful creation मसे एक creation है नादिर साथ तुक दा पिकॉक थॉन along with him to Iran नादिर साथ नामक कोई राजा होंगे जो यह पिकॉक थॉन को इरान लिकर चले गए अब यहाँ पे जो line लिखी है वो आप सबको हम सबको पता है और यह हमारे लिए बहुत pride moment होती है Every year hour Indian flag is hosted on the Red Fort on National Festival हमारे देश में जब भी 15 अगर्स या 26 जन्वरी है तो Red Fort के उपर हमारे देश का जंडा हमारे प्रधन मंति के द्वारा लहरा आया जाता है वही यहाँ पे लिखा हुआ है यह लास्स सवाल है आपका Where is the Humayu Thorn situated? Give brief information about it Humayu Thorn कहां पे है? इसका जवब आपको देना है The Humayu The Thorn of Humayu at Delhi Is the best example of Mughal architecture Humayu Thorn कहां पे है? Delhi के अंदर है After the death of Humayu It was built by his wife Queen Hamida Begum Humayu के death हो जाने के बाद इस thorn का structure किसने पूरा करवाया? Hamida Begum वो कौन थी? उनकी wife थी This thorn was made in the Iranian style of art अगर आपको बताया जाए कि Iranian कारीगिरी के अंदर इस thorn को बनाया गया है जो इरान में चीजों को बनाने का यानि buildings को बनाने का structure होता है उसी structure के अंदर इस thorn को इंडिया के अंदर बनाया गया है ये line से आपको ये समझना है Red and white stone were skillfully used in it इसको बनाने के लिए Red और white stone का इस्तमाल किया गया है तो यहाँ पे आपका ये chapter भी पूरा हो गया ये chapter के अंदर मेरे को आपको बस यही बताना था कि अंसर को पूरा करने के लिए और एक दो line add करनी पड़ जाएगी अगर आपको इन topic के अंदर से कोई भी topic अभी भी hard लग रहा है तो मुझे comment करना मैं उसको इससे भी easy तरीके से समझाने की कोशिस करूंगा